नमस्कार दोस्तों, फैक्ट फाइल्स में आपका स्वागत है पाकिस्तान में एक ऐसा अलाका है जहां दुनिया की किसी भी बंदुक का मॉडल मिल जाता है वो भी बेहत सस्ते दामों में यह अलाका एक ऐसी जगे है जहां अब तक पुलिस भी जाने से बस्ती रही है चुराई हुए अतियार तो यहां मिलते ही हैं लेकिन हाथ के काम की यहां ज्यादा मांग है रूस की AK-47 हो या बुलगारिया की MP5 सब यहां बनती हैं वो भी कबाड में उठाए गई मेटल से दर्रा आदम खेल में कुछ लोग इन मसूर अतियारों की हूबहू नकल करने में माहिर हैं यहां पर MP5 गन महज 7,000 पाकिस्तानी रुपे में मिल जाती है भारती मुद्रा में इसकी कीमत हुई करीब 6,000 रुपे इसी तरह AK-47 गन या 13,000 पाकिस्तानी रुपे यानि सबा 8,000 भारती रुपे में मिल जाती है बेचने वाले इनके टेस्ट फायर करके भी दखाते हैं ग्राग को पूरी तसल्ली के बाद ही वो कुछ बेशते हैं इन हतियार बनाने वालों का दावा है कि इनके कारीगर इतने कुसल हैं कि उन्हें कोई भी हतियार दिखा दें वो उसकी हूबहू नकल कर देंगे हतियार बनाने के लिए ये लोग स्क्रेप यार्ड से मैटल उठाते हैं यह एक्सर पुराने समुद्री जाजों का कबार होता है जिसे इस काम के लिए इस्तमाल किया जाता है आसपास के इलाकों में रहने वालों को भी कोई परेसानी नहीं है क्योंकि इलाका पस्तून भहुल है और पस्तून परवारों में जमानों से हतियार रखने का चलन रहा है एक जमाना ऐसा भी था जब इस बजार में हर अवेद चीज मिल जाती थी फिर चाहे चोरी की गाड़ी हो या फिर फ़रजी डिगरी 1980 के दसक में यह बजार काफी फाला फूला अफगानिस्तान से सीमया पार कर मुजाहिद दिन यहां आ जाया करते थे और सोबियत संग्र के खिलाफ जंग के लिए यहीं से हतियार खरीदा करते थे बाद में इस जगे पर पाकिस्तान तालिबान का कबजा रहा अब पिछले कुछ वक्त से हालात बदले हैं सरकार धीरे धीरे इस इस इलाके पर नियंतरन करने की कोशिस में लगी हुई है अब दर्रा आदम खेल से हतियारों को बाहर ले जाना मुश्किल हो गया है अगर आपको भी हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सेर करना ना भूले हमारे इसी तरह के और वी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसके लिए वीडियो के नीचे दिये हुए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें